फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको google pay में बैंक अकाउंट की जो add problem हो रही है सभी यूज़र को, उसके बारे में बताऊंगा कि कैसे अगर आपको भी ये जो प्रॉब्लम हो रही है देन इसे आप सॉल्व करना चाहते हैं तो किस तरीके से कर सकते हैं। ये वीडियो स्पेशली आप लोगों के लिए बनाई गई है गाइस। इस वीडियो को ध्यान से देखना है, then step by step follow करना है अगर आपका भी बैंक अकाउंट ऐड नहीं हो रहा है तो। चलिए यहाँ पे सबसे पहले मैं इसे कट करता हूँ, देन होम स्क्रीन पे आ जाता हूँ। आने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने दिखाई देगा। यहाँ पे गाइस सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपका जो भी google pay अकाउंट है उसको यहाँ पे एक बार से अपडेट करना है। तो गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, देन यहाँ पे जो आपका g pay है उसे यहाँ से अपडेट करना है। तो मैं यहाँ पे सिंपल से g pay लिखता हूँ, देन सर्च करता हूँ, देन यहाँ पे देख सकता हूँ मेरा इसमें अपडेट दिखा रहा है। तो सिंपल से जो अपडेट वाला ऑप्शन है सिंपल सा इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे ये अपडेट होना चालू हो जाएगा। देख सकते हो अपडेट हो चुका है। अपडेट होने के बाद में गाइस ये अब लेटेस्ट वर्जन में हो चुका है। उसके बाद में ओपन बटन दिया गया है, सिंपल सा इस पर क्लिक करना है। देन आपका जो google pay है वो यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। अगर आपने इसके अंदर ऑलरेडी लॉगिन कर रखा है तो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा, नहीं तो आपको मोबाइल नंबर डाल के एक ओटीपी आएगा उसे डाल के इसके अंदर लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद में कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अब गाइस आपको करना क्या है, आने के बाद में आपका प्रोफाइल वाला जो आइकन है सिंपल सा इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही इस पर क्लिक करोगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट ऐड करने के लिए यहाँ पे देख सकते हो बैंक अकाउंट लिखा रहा है, जिसमें मेरे टू बैंक अकाउंट ऐड है। तो चलिए मैं एक और बैंक अकाउंट ऐड करके आपको दिखाता हूँ। तो सिंपल सा इस पर क्लिक करूँगा, देन यहाँ पे ऐड बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। आने के बाद में गाइस आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपकी जो भी बैंक अकाउंट लाइक आप ऐड करना चाहते हैं यहाँ से वो बैंक अकाउंट आप ढूंढ सकते हैं, वरना यहाँ पे ऊपर में दिया गया है आप सर्च भी कर सकते हैं। तो मेरी जो बैंक अकाउंट है वो मेरे पास है। तो चलिए मैं यहाँ पे किसी एक बैंक अकाउंट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने मेरी बैंक अकाउंट पे क्लिक कर दिया है। उसके बाद में नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है, सिंपल से इस पर क्लिक करना है। उसके बाद में फाइंड किया जाएगा, देन कुछ इस तरीके से आपके सामने एरर आएगा। हो सकता है गाइस वो एरर आपको कुछ और हो, ये एरर कुछ और हो, लेकिन गाइस जो प्रॉब्लम है वो सेम है। यहाँ पे सबसे पहले ये जान लेते हैं कि ये एरर हमें क्यों आया है, देन क्या रीज़न है और ये क्या कहना चाह रहा है। तो यहाँ पे देख सकता हो ये बोल रहा है क्लाउड, यहाँ पे देख सकते हो क्लाउड फाइंड अकाउंट, ठीक है। तो ये बोल रहा है क्लाउड फाइंड अकाउंट की बोल रहा है। उसके बाद में ये बोल रहा है प्लीज़ यहाँ पे देख सकते हो चेक योर सिम, देख सकते हो ये बोल रहा है कि चेक योर सिम, ये बोल रहा है कि चेक योर सिम।
देख सकते हो यहाँ पे बोल रहा है कि आपकी जो सिम है वो चेक करिए। यहाँ पे to do the same mobile number to link bank account, यहाँ पे बोल रहा है कि आपकी जो सिम है वो चेक करिए और आपका जो मोबाइल में जो google pay अकाउंट है और जो बैंक अकाउंट है वो दोनों में सेम मोबाइल नंबर होना चाहिए। उसके बाद में activate mobile number to banking facility your try, ठीक है, तब जाके आप जो है बैंकिंग फैसिलिटी देन ये सब कुछ ट्राई कर पाएंगे। अगर ट्राई अगेन करते हैं तो फिर से गाइस यहाँ पे कंटिन्यू करके फिर से वही प्रॉब्लम दिखाएगा। इसका रीज़न है गाइस कि हमारा जो बैंक अकाउंट है, लाइक हमने बैंक ऑफ बड़ौदा सेलेक्ट किया था, उसके बाद में इसमें मेरा मोबाइल नंबर लिंक नहीं है, ना ही इसके अंदर मेरा अकाउंट है, इसलिए मैंने यहाँ पे चूज़ किया, इसलिए मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो अब होता क्या है, अक्सर बहुत सारे यूज़र ऐसी गलती करते हैं कि उनका अकाउंट, जैसे कि मान लो एस बी आई में है उनका अकाउंट, देन जो mobile number S B I account के साथ लिंकेड है उस अकाउंट से google pay अकाउंट नहीं होता है, देन फिर वो क्या है कि वो ऐड करते हैं तो ऐड नहीं होता है। और गाइस एक और चांसेस है कि भैया जो हमारा एस बी आई भी अकाउंट है, एस बी आई में जो मोबाइल नंबर जुड़ा है उसी से google pay अकाउंट बना है, तो फिर प्रॉब्लम क्या हो रही है, तो उसमें आपका जो बैलेंस है वो ख़त्म हो जाने के कारण से सिंपल सा ये जो है प्रोसेस आपको करना पड़ता है। क्या करना पड़ता है कि आपका जो बैलेंस है उसे रिचार्ज करना होता है। रिचार्ज करने के बाद में जब आप ऐड करोगे तो ये डेफिनेटली हो जाएगा। जैसे कि मैं मान लीजिए मेरी जो बैंक है उसमें मेरा पेटीएम पेमेंट बैंक है, तो जैसे मैं पेटीएम पेमेंट बैंक पे क्लिक करता हूँ देन कंटिन्यू करता हूँ तो सिंपल सा ये ऐड हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। देख सकता हो ये ऐड यहाँ पे बैंकिंग हो रहा है और मैं आपको दिखाऊंगा ये बैंक अकाउंट सिंपल सा ऐड हो चुका है। देन ये बोल रहा है कि आपका जो बैंक अकाउंट है वो कंप्लीट ऐड हो चुका है। देन आप जो है मोबाइल नंबर को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वरना यहाँ पे I I add to no later कर सकते हैं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ, तीन बैंक अकाउंट हो चुके हैं, बैक आऊँगा और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो पहले दो बैंक अकाउंट था, अब तीन हो चुके हैं। और जो मैंने ऐड किया है पेटीएम पेमेंट बैंक वो है कि नहीं, मैं बैलेंस चेक पे क्लिक करता हूँ। देन यहाँ पे आप देख सकते हो पेटीएम पेमेंट बैंक हमारी शो हो रही है, यानी कि मेरी बैंक अकाउंट ऐड हो चुकी है। अब गाइस आप कैसे करोगे ऐड, आपको क्या प्रॉब्लम हो रही है मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। अगर आपकी सिम में बैलेंस नहीं है तो आप रिचार्ज कर लीजिए, अगर सिम में बैलेंस भी है, बैंक भी वही है, देन फिर भी नहीं हो रहा है तो आप google pay को अपडेट कर लीजिए। अगर वो भी नहीं हो रहा है तो आप एक काम करिए, मोबाइल को रिस्टार्ट करिए, उसके बाद में आप ऐड कर पाएंगे। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो रही है तो कोई टेक्निकल इशू की वजह से ये प्रॉब्लम होती है। जब टेक्निकल इशू चल जाए तो आप फिर से दोबारा से ट्राई कर सकते हैं।